Welcome back after the break. ख़वातीन हज़रात, डॉक्टर यामीन तो हमारे साथ एक और मेहमान आ चुके हैं, लेकिन उससे पहले हैबिट की एक्टिविटी। हैबिट का सवाल यह है कि एट्रियम से एट्रियम सिनेमा में हैबिट अपने फर्नीचर पे कितना परसेंट डिस्काउंट दे रहा है, और अगर हैबिट का गिफ्ट हैम्पर जीतना है तो फौरी तौर पे फोन करें, बताएं A fifty percent, B forty percent, C thirty percent, D twenty percent. Habit अपना एट्रियम पे, एट्रियम सिनेमा पे हैबिट कितना परसेंट डिस्काउंट दे रहा है? Habit one of the finest furniture stores in Pakistan. और ब्रेक पे जाने से पहले हम डॉक्टर <coughs> डॉक्टर बिन यामीन साहब से बात कर रहे थे और ब्रेक के बाद हमारे साथ आ चुके हैं, ये भी अलखिदमत के डायरेक्टर रीहैब हैं, अलखिदमत फाउंडेशन पाकिस्तान, जनाब इजाजुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है?
वालेकुम अस्सलाम।
ठीक ठाक है इजाज़ भाई?
अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह।
खैरियत? लेट हो गया
जी जनाब, कराची की ट्रैफिक है, आपको अंदाज़ा है।
तो आप जहाज़ पे आ जाते हैं, आपको किसने कहा था? हमने ऊपर हमने ऊपर हेलीपैड बनाया, लेकिन वो <laughs> कैसे हैं?
हाँ, कोशिश की थी, कोशिश की थी हेलीपैड।
ठीक है अभी ब्रेक पे जाने से पहले हमने खिदमत अलखिदमत के जो सात एरियाज़ हैं जिनके ऊपर वो बहुत सीरियसली फोकस कर रहे हैं, और एक एरिया जो रह गया था वो आपका प्रिजन मैनेजमेंट है, प्रिजनर्स
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का
प्रिजन प्रिजन रिलीफ।
प्रिजनर्स का है। एजाज भाई, आप मैनेज कर रहे हैं रीहैब को, और हम पहले डॉक्टर साहब से बात कर रहे थे, मैं डॉक्टर साहब से ब्रेक पे जाने से पहले सवाल किया था, मैं उस पर वापस आऊँगा कि जो बच्चा जब ऑर्फनेज में आ रहा होता है तो बहुत हमारा जो पाकिस्तान का सोशल सेटअप है, अगर आप किसी के साथ अच्छाई करें ना तो वो चाचे मामे फिर सही चाचे मामे बन जाते हैं कि ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਕਿੱਥੇ जा रहे हैं जी। तो एक तो उनको कैसे मैनेज करते हैं, और दूसरा आपने बच्चे को पढ़ा तो दिया, आपने एक पढ़े लिखे बेचारे को ज़हनी तौर पे तैयार करके एक, एक माजूर सोसाइटी का हिस्सा बना देते हैं, उसका फॉलोअप कैसे करते हैं कि अब ये सोसाइटी में कंट्रीब्यूट भी कर रहा है या बेचारा एक और क्या?
हाँ। नहीं, उसमें हम उसका फॉलोअप रहता है कि वो उसको कोशिश करते हैं किस तरह जो भी उसकी आगे एजुकेशन है उसका भी इंतज़ाम हो, चाहे टेक्निकल हो या दूसरी हो।
जी जी,
और उसके बाद फिर अगर वो आगे नहीं पढ़ना चाहता तो कौन से एरिया उसका इंटरेस्ट है, कहाँ वो सोसाइटी के लिए ज़्यादा बेहतर तरीके से एक अच्छा फ़र्द बन सकता है।
आप उसकी कैरियर काउंसलिंग और फिर कैरियर मैनेजमेंट भी इन्वॉल्व होते हैं।
हाँ बिल्कुल, मैनेजमेंट में बिल्कुल बिल्कुल।
अच्छा एजाज भी आप पे आते हैं, आप आप your director rehab. अब रीहैब कई किस्म का है, एक वो नशाई भी रीहैब में होते हैं, एक है डिज़ास्टर का रीहैब होता है। आपका जो रीहैब फोकस है वो एक मैक्रो लेवल पे अगर हम उसको देखें तो क्या है?
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया अल-खिदमत को, अल-खिदमत के ज़िम्मेदारान को कि आपके सामने बैठे हैं और ये सारी बातें हम करें कि जो हम बहुत सारी जगहों पे जो बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो हम मिस करते हैं, डिस्कस नहीं करते। बहुत अच्छा आपने ये मौका दिया हमें। रिहैब की बात की, रिहैब तो देखें ये जो हमारा ऑर्फन केयर प्रोग्राम है ये भी बेसिकली रिहैब का ही हिस्सा है एक तरह से।
रिहैब में बिल्कुल ठीक है जी।
और हम ने ये इसकी बाकायदा इब्तिदा तो 2005 में जो अर्थक्वेक हुआ और उसके मौके पर हमें बहुत सारे ऐसे वाक़यात मीडिया ने भी दिखाए और हमने भी ख़ुद फील्ड में रह के बहुत करीब से उसका जायज़ा लिया और देखा, मुशाहिदा किया कि बहुत सारे मसाइल खड़े हो गए थे।
हम्म।
और उसके नतीजे में ये हो रहा था कि जो बच्चे, ये जो अभी थोड़ी देर पहले आपने एक बात की ना कि ये हमारे माशरती मसाइल का भी एक बड़ा हिस्सा है कि यतीम बच्चे को संभालने वाला कोई नहीं होता है, लेकिन अगर कोई और संभालने के लिए तैयार हो तो उसके लिए मामे चाचे खड़े हो जाते हैं।
करेक्ट, करेक्ट, एब्सोल्युटली,
तो बुनियादी तौर पे ये इब्तिदा तो हुई 2005 से, हमने जो आगोश का एक प्रोजेक्ट अटक में बनाया और उसमें जिसमें आज दो हज़ार दो सौ दस और दो सौ पंद्रह के करीब स्टूडेंट्स जो है वो जो ऑर्फन हैं, वो मुकम्मल एक ऐसे कैडेट कॉलेज की तरह पूरा उसका एक निज़ाम है पूरा। अगर आप साइट पे देखें, वेबसाइट पे देखेंगे तो पूरा आपको डिटेल मिल जाएगी। बहुत अच्छा निज़ाम वहाँ पे मौजूद है। लेकिन हमने ये महसूस किया आ, साथ साथ जब उस आगोश को चलाया, फिर उसके बाद हमने मरी का एक प्रोजेक्ट डिज़ाइन किया। मरी में आगोश एक नया बनने जा रहा है। हब में एक प्रोजेक्ट हमने डिज़ाइन किया, आ, कोई चार एकड़ ज़मीन हमने वहाँ ली है, बल्कि एक बहुत अहल खैर ने हमें दे दी है वो कि आगोश बनाए वहाँ पर हम, तो हम वो हब में बनाने जा रहे हैं जो कराची और बलूचिस्तान के बच्चों को हम वहाँ पे एड्रेस करेंगे।
माशाल्लाह। माशाल्लाह,
तो जो मसाइल थे वो ये कि हम इन सारे आगोश बनाने के बाद भी 800 और हज़ार बच्चों को एड्रेस कर सकेंगे, जबकि यूनिसेफ ये कहती है कि तकरीबन 4.2 मिलियन इस जो बच्चे हैं, जो 16 साल से और 17 साल से कम उम्र बच्चे हैं, जो बग़ैर किसी कफ़ील के, बग़ैर किसी कफ़ालत के यहाँ पे ज़िंदगी गुजार रहे हैं, यानी यतीम हैं बुनियादी तौर पर। तो हमने उनको एड्रेस करने के लिए हमने इब्तदाई तौर पर दस हज़ार बच्चों का टारगेट किया और दस हज़ार बच्चों के लिए हमने लोगों से अपील की, जो हमारे डोनर हैं, जो दोस्त अहबाब हैं, जो अहल खैर लोग हैं।
वाह। अच्छा, वो साथ आप बताते चलें जो अहले दिल देख रहे होंगे इस वक्त रमज़ान का महीना भी, आप स्पॉन्सर अ चाइल्ड करते हैं या आप किस तरह से डोनेशन का स्ट्रक्चर की?
जी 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 बस मैं उसी जगह उसी जगह पहुंच गया था मैं।
एब्सोल्युटली, बिल्कुल ठीक,
बिल्कुल आपने मतलब वो पिन पॉइंट वही बात है कि हमने फिर ये टारगेट किया कि पहले स्टेज पे हम पाकिस्तान भर से, जिसमें गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर और बलूचिस्तान सारा एरिया शामिल हैं, कि दस हज़ार स्टूडेंट्स को सिलेक्ट करें
ठीक,
इवन सिंध भी सिंध भी शामिल उसमें हाँ सारे सारे
और दस हज़ार जी जी सिंध, बलूचिस्तान, पंजाब
पूरा पाकिस्तान जी,
सारे पूरा पूरे पाकिस्तान।
तो शामिल है पूरा पाकिस्तान, लेकिन गिलगित बल्तिस्तान और जो एरियाज़ हम छोड़ देते हैं और नॉर्मली हम
हाँ
एब्सोल्युटली,
नेट पर नहीं लेके आते और बात नहीं करते, जिसकी हम सिंध बलूचिस्तान की बहुत बात कर लेते हैं, लेकिन हम सारे एरियाज़ को हमने एड्रेस किया है।
हाँ।
हर जगह से स्टूडेंट सेलेक्ट किए हैं और उनकी किफ़ालत करेंगे हम इब्तदाई तौर पर दस हज़ार बच्चों की, जो कि ढाई हज़ार रुपये यानी दो हज़ार पाँच सौ रुपये पर स्टूडेंट वो उसकी किफ़ालत होगी, जिसमें per month thirty thousand per year per annum जो अमाउंट बनती है।
ठीक, पर बच्चा पर month, okay, ठीक ठीक,
हम लोगों से यही गुजारिश कर रहे हैं कि वो तीस हज़ार रुपये दें, एक बच्चे को एक साल तक की किफ़ालत करें। उसमें उसके तालीम का पूरा ख़र्चा है, तालीम के अलावा उसकी जो तरबियत का पूरा निज़ाम है, उसमें कपड़े भी शामिल हैं, उसके जो और उसको जो अपने घर की तरफ से चीज़ें मिली, यानी जिस जगह वो रह रहा है, अपनी माँ के साथ रह रहा है, अपने चचा के साथ रह रहा है, अपने ताया के साथ रह रहा है, जिस जगह भी वो रह रहा है, और अगर वो ऑर्फन है तो उसको वो पैसे की शक्ल में, किसी उस, उस बच्चों की जो ख्वाहिशात होती हैं कि ईद गिफ्ट की शक्ल में, चीज़ों की शक्ल में, मतलब उसको रोज़ाना जेब खर्च की शक्ल में, तो वो ढाई हज़ार रुपये पर मंथ हम उसको देंगे।
अच्छा, मैं अभी एक कॉलर लाइन पे हैं जी,
और ये एक बात मैं सिर्फ एक, एक इस माशरे की बात करना है कि जिस जिस माशरे में बहुत सारे घराने ऐसे हैं कि सिर्फ उनकी आमदनी ही ढाई हज़ार रुपये है पूरे घराने की, हम एक बच्चे की कफालत कर रहे हैं ढाई हज़ार रुपये में।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही कह रहा है। लेकिन मैं इस पर एक सवाल ये करूँगा, जब हम स्पॉन्सर अ चाइल्ड करते हैं तो उसको मैंने जैसे चाइल्ड ए आइडेंटिफाई कर लिया, अब मैं 10 साल के लिए from grade one to grade ten उसको करना चाहूँ तो मैं 10 साल का भी आपको एडवांस दे सकता हूँ और फिर आप मुझे उसका पूरा ट्रैक रिकॉर्ड देके मेरे साथ राब्ते में रहते हैं।
जी जी ठीक है, बिल्कुल।
कॉलर लाइन पे उनसे बात कर ले।
बिल्कुल।
जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो,
अस्सलाम
अस्सलाम वालेकुम। जी बहन, कौन और कहाँ से?
मैं मदिया बात कर रही हूँ कराची से।
जी मदिया, अस्सलाम वालेकुम।
कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक। ये जो आपके पीछे ये जो आपके पीछे रेडियो लगा हुआ है ना, इसमें तस्वीर आ रही है, इसकी आवाज़ ज़रा कम कर दें।
हेलो। अच्छा अच्छा। कुछ लगा हुआ नहीं है, मैं आ गई हूँ वहाँ पे।
अच्छा आपने,
आ, जी आप सवाल बताएंगे मुझे?
हाँ जी, सवाल जल्दी से जवाब दे दें। हैबिट की एक्टिविटी है, हैबिट का एट्रियम सिनेमा में जो हैबिट की आउटलेट है उसके ऊपर कितना डिस्काउंट है? Fifty percent, forty percent, thirty percent, twenty percent?
Fifty percent.
Fifty percent. आप लाइन पर हैं, आपका नंबर हम ले लेंगे। Somebody will get in touch with you. Thank you very much Madiha ji. Ijaz भाई वापस आ गए। अब हम आते हैं, ये तो आपने 10 साल का रिकॉर्ड बताया बच्चे का, हमने उसको मैनेज कर लिया। अब हम आते हैं मास लेवल पे डिज़ास्टर होता है। 2005 में अर्थक्वेक आया, फिर पीछे फ्लड आया, फिर इस साल भी फ्लड वार्निंग थी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का एहसान है कि अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ। कराची खुदा ना खास्ता सुनामी आ जाता है, हम वैसे भी एक अर्थक्वेक रेंज के ऊपर हैं। वर्स्ट केस सिनेरियो हमारी कोई तैयारी नहीं है, हम हम रिएक्टिव हैं, हम प्रोएक्टिव नहीं हैं। हमें ये बताएं कि आपके पास वो क्या प्रोग्राम है, जैसे मेरे बच्चे अगर स्कूल गए हैं और कोई मेजर अर्थक्वेक आता है, खुदा ना खास्ता कैजुअलिटी हो जाए या ना होने की सूरत में बच्चों को नहीं पता पेरेंट्स को कैसे अप्रोच करना है, पेरेंट्स को नहीं पता बच्चों को कैसे ट्रैक करना है, सुनामी कोई इसका कोई मास्टर प्लान गवर्नमेंट से मैं इसलिए नहीं कहता, देखें अब हम गवर्नमेंट को साठ साल से तो कंप्लेन कर रहे हैं यार, आपने कभी प्राइवेट सेक्टर को, आपने कभी कॉर्पोरेट सेक्टर को साथ इंगेज करने की कोशिश की, आपने बड़े बड़े डोनर्स को इंगेज करके कोई रोड मैप बना के उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने का सोचा है इस बारे में?
जी बहुत आपने मेरी मुश्किल आसान कर दी कि गवर्नमेंट का मामला निकाल दिया, वरना चूँकि होता ही है कि पहले तो हम गवर्नमेंट ही को रोते हैं, लेकिन ये बिल्कुल ठीक है।
जी।
बुनियादी तौर पे पाकिस्तान में अब तक जो वेलफेयर के जो काम हुए हैं वो तो ज़्यादातर नॉन स्टेट एक्टर्स ने किए हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह इस पर फ़ख्र करते हैं कि हमने वो बहुत सारे ऐसे काम किए हैं कि जो गवर्नमेंट के करने के थे हमने किए हैं, यानी ब्रिज बनाने से लेकर रोड बनाने तक, रास्ते बनाने तक, मकान बनाने तक, ये सारे काम हमने अलखिदमत के तहत किए हैं।
करेक्ट,
जो रेस्क्यू का प्लान आपने जिस डिज़ास्टर के हवाले से जो बात हम कर रहे हैं, और पिछले कोई पाँच छः साल जो है हमारे जो पाकिस्तान के, अल्लाह ताला हम पर रहम करे कि जो गुज़र रहे हैं वो डिज़ास्टर के नज़र हो रहे हैं, चाहे वो मैन मेड हो, यानी हमारे लोगों के पैदा करते डिज़ास्टर हों या आफात जो कुदरती आफात हों, दोनों तरह से जो डिज़ास्टर हमने देखे हैं। तो इसमें अलखिदमत ने तो एक बड़ा एक रेस्क्यू प्लान बनाया है और अल्हम्दुलिल्लाह इसी साल से उसको बाकायदा हमने उसका आगाज़ भी कर दिया है कि हर शहर में हम अपना एक रेस्क्यू पूरा नेटवर्क बना रहे हैं, रेस्क्यू टीम बना रही है। ये वैसे पंजाब गवर्नमेंट ने, यानी गवर्नमेंट की सतह पर हम गवर्नमेंट को सिर्फ कंडम करते हैं, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट ने ये काम जो बहुत अच्छा किया वन वन टू टू के तहत ये बहुत अच्छा काम किया और वो बहुत एक अच्छा सिंबल है और उसी को अगर हम सिंबल बनाकर उसी को मॉडल बनाकर हम पूरे पाकिस्तान में उसको इम्प्लीमेंट करें तो बहुत अच्छा वो हो सकता है।
वन वन जी करेक्ट।
और उसमें गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट जो भी ऑर्गेनाइजेशन हैं वो सारी उसमें काम कर सकती हैं। तो हमने उसी तर्ज पे पूरा एक प्लान बनाया है जो कि इब्तदाई तौर पे सात शहरों में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। अभी रिसेंटली कुछ जगहों पे हमने शुरू कर दिया, पेशावर में हमने शुरू कर दिया है कि पूरा एक नेटवर्क होगा जिसमें गाड़ियों से लेकर मशीनरी तक हर चीज़ उसमें शामिल होगी।
इस पर एक, एक सवाल ये है एजाज़ भाई कि आप जब शहर की बात कर रहे हैं तो बजाय आप सात शहरों में इकट्ठा करें, क्या ये बेहतर नहीं कि आप एक शहर फिर उसके डिस्ट्रिक्ट फिर उसके छोटे छोटे टाउन्स उन पे करके एक रोल मॉडल बना के उसको रेप्लिकेट करें, या आपने मास लेवल पे शुरू कर दिया?
जी ठीक है, यानी ये ये भी एक प्लान का हिस्सा हो सकता है, लेकिन बुनियादी तौर पे तो चूँकि हमारा जो प्लान था वो कि सात बड़े शहरों में शुरू करने के बाद फिर उसको डाउन लाइन की तरफ लेके जाएं।
Okay okay.
यानी अगर कराची में शुरू करते हैं, कराची से फिर हम हैदराबाद और सिंध के छोटे शहरों की तरफ लेके जाएं।
correct
पेशावर में हमने शुरू किया, अगला स्टेप हमारा मानसेरा का है और फिर उसके बाद बटग्राम का है, वो जो इसी तरह से इधर लकी मरवत आ जाएँ, लकी मरवत है और डेरा इस्माइल खान है, तो अगला प्लान इस तरह डाउन लाइन इस तरह से चलेगी।
okay okay okay.
तो हमने तो चूँकि मरकज़ी तौर पे प्लान करना था तो मरकज़ी तौर पे हमने सात बड़े शहरों को प्लान किया है जिसमें गाड़ियाँ होंगी।
ठीक
और अच्छा, इसमें एक और भी हमने ख्याल रखा है कि जो हमारे यहाँ तो मुख्तलिफ़ एरियाज़ हैं जहाँ डिज़ास्टर की मुख्तलिफ़ नौइयत होती है, कहीं अर्थक्वेक एरिया है, कहीं सुनामी के ख़तरात हैं, कहीं रेन इमरजेंसी होती है।
करेक्ट।
तो इस हवाले से हम उसी हिसाब से उसको प्लान भी कर रहे हैं, उसकी उसकी जो इक्विपमेंट है वो उसी हिसाब से हम मैनेज कर रहे हैं इंशाअल्लाह जल्द।
करेक्ट ओके। अच्छा, अब इस पर कॉलर हैं, कॉलर से जाने से पहले मैं आपको सवाल नकल करा के जा रहा हूँ।
जी जी
नकल ये है, मैंने डॉक्टर साहब से भी पूछा था, बिन यामीन साहब से, कि हुकूमत के करने के काम है जो N G Os, private sector, आप लोग मुख्तलिफ डोनर्स कर रहे हैं, क्या ऐसा तो नहीं कि हुकूमत जान के अपना काम नहीं कर रहे ताकि वो आप लोगों को करना पड़े? क्या ये नहीं हो सकता जो डॉक्टर साहब से मैंने पूछा कि आप सारे मिलके जो सारे अपने अपने तौर पर चैरिटी कर रहे हैं, हुकूमत के साथ मिलें, एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप टाइप करें, एक मास लेवल का प्रोग्राम बनाएं और आपका अपना चार्टर हो, आपके सारे क्रेडिबल लोग जो सबको एक्सेप्टेबल हो बोर्ड पे बैठें और इम्प्लीमेंट कराएं। कॉलर से बात करते हैं, फिर मुझे आपका जवाब चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, कॉल ड्रॉप हो गई शायद। जी राज भाई वापस आप पे आए थे।
बिल्कुल, मतलब देखें होने का काम तो यही है, यानी अगर आप ये समझते हैं कि ये इस तरह के काम होने चाहिए तो दुनिया भर में ये काम इसी तरह से होते हैं।
जी करेक्ट।
सरपरस्ती तो गवर्नमेंट ही को करनी चाहिए, जो बकिया एन जी ओज़ होती हैं वो उसको सपोर्ट करने के लिए होती हैं, लेकिन ये बदकिस्मती है हमारी कि हमारे यहाँ जो है वो गवर्नमेंट में, अच्छा मैंने कई कुछ जगहों पे देखा है, यानी गवर्नमेंट की सतह पर हम बिल्कुल सौ फीसद अगर हम उसको रिजेक्ट कर दें और कंडम कर दें तो ऐसा भी नहीं है।
करेक्ट। करेक्ट हम्म।
मतलब मैं जानता हूँ कि जो इस वक्त सूबा सिंध के जो वेलफेयर के मिनिस्टर हैं वो बहुत काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
बिल्कुल ठीक।
इसी तरह से बहुत सारे यानी सूबा सरहद में बहुत सारा काम हुआ है इस तरह का, लेकिन मरबूत कोई काम नहीं हो पाया। और उसके लिए लीडरशिप चाहिए होती है। लीडरशिप कोई एक मरकज़ी लीडरशिप अगर कोई पैदा हो जाए पाकिस्तान में, चाहे वो गवर्नमेंट की सतह पर हो चाहे किसी भी सतह पर हो, तो वो ये काम को बहुत अच्छा। और ये सारे देखिए हमने कोशिश ये की पिछले दिनों कि हमने जो गवर्नमेंट की सतह पर तो हम नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये काम तो गवर्नमेंट करेगी।
जी जी।
हमने जो पाकिस्तान में जो एन जी ओज़ काम कर रही है, जिसमें हेल्पिंग हैंड बहुत बड़ा नाम है, यूके इस्लामिक मिशन है, चैरिटी ऑस्ट्रेलिया है, उनके साथ बैठ के हमने इस्लामाबाद में एक पूरा सेमिनार किया और रेस्क्यू प्लान किया पूरा। ये जो हमारा रेस्क्यू प्लान है ये इन सारे लोगों की सपोर्ट के साथ है।
ओके ओके।
और ये बड़ा यानी हेल्पिंग हैंड अमेरिका से पूरे उनका बेस है, यूके इस्लामिक मिशन जो यूके बेस है, चैरिटी ऑस्ट्रेलिया जो है ऑस्ट्रेलिया बेस है, इन सारे लोगों को हमने इस्लामाबाद में जमा किया।
अच्छा, इस पे इस पे एक और सवाल बनता है कि यूएस बेस्ड है, यूके बेस्ड है, ऑस्ट्रेलिया बेस्ड है, तो कॉलर को ले लेते हैं, फिर पूछूंगा कि इनका एजेंडा तो नहीं है कोई।
जी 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 बिल्कुल।
जी अस्सलाम वालेकुम।
हेलो अस्सलाम हेलो अस्सलाम वालेकुम।
हेलो, वालेकुम सलाम। जी बहन, कौन और कहाँ से?
जी मैं कुर्रतुलैन बात कर रही हूँ कराची से।
अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? ठीक हैं?
जी हाँ ठीक ठाक। अली भाई कैसे हैं आप?
बिल्कुल ठीक। आप
रमज़ान जाता हुआ रमज़ान बहुत बहुत मुबारक आपको।
आपको भी बहुत मुबारक। अल्लाह ताला जिस तरह रमज़ान के अठारह दिन खैरियत से गुजर गए, इंशाअल्लाह पूरा रमज़ान और पूरा साल गुजरे खैरियत से।
हाँ। जी जी इंशाअल्लाह। अच्छा एक छोटी सी आपको ये रमज़ान जा रहा है तो रमज़ान से एक इल्तिजा है छोटी सी वो सुनाऊंगी और फिर आपके सवाल का जवाब भी दूंगी।
बिल्कुल सुना दीजिए, सुना दीजिए।
ए Mah-e-Ramzan आहिस्ता चल, अभी काफ़ी कर्ज चुकाना है, अल्लाह को करना है राज़ी और गुनाहों को बख्शवाना है। कुछ ख्वाब हैं जिनको लिखना है और ताबीर को पाना है। कुछ लोग हैं उजड़े दिल वाले, उन दिल को उन दिलों में प्यार बसाना है और ख़िज़ां रसीदा आंगन में खुशियों का दीप जलाना है। कुछ तौबा करनी बाकी है और रब को हमें मनाना है। जन्नत का करना है सौदा, दोज़ख से खुद को बचाना है। ए Mah-e-Ramzan आहिस्ता चल, अभी काफ़ी कर्ज चुकाना है,
सुभान अल्लाह, वेरी गुड।
बहुत बहुत
Mah-e-Ramzan आहिस्ता चल, अभी काफ़ी कर्ज चुकाना है।
काफ़ी कर्ज चुकाना है।
क्या बात है, थैंक यू वेरी मच. जल्दी से सवाल का जवाब दे दें हैबिट का।
जी जी पूछिए जल्दी से, आसान सा।
बड़ा आसान सा सवाल है। हैबिट एट्रियम में, एट्रियम मॉल, एट्रियम जो सिनेमा है, हैबिट का जो फर्नीचर है वहाँ कितने डिस्काउंट पे अवेलेबल है?
जी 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 जी
Fifty percent, forty, thirty, twenty.
Twenty percent.
ठीक है, आप लाइन पे रहे, हम आपका नंबर लेंगे बहन। And thank you very much जो आपने हमें खूबसूरत जो शेर सुनाए, बहुत शुक्रिया।
Okay.
जी एजाज़ भाई, आ, पहले मुझे आप इसका जवाब दें कि ये कहीं हम गैर मुल्की एजेंडे पे तो नहीं चल रहे सर।
अब ये मैं वैसे इस गलतफहमी को, ये गलतफहमी है असल में, जो हम जब बात करते हैं यूके की और ऑस्ट्रेलिया की, और तो ये उन लोगों की बात करते हैं कि जो बुनियादी तौर पर तो पाकिस्तानी हैं।
लोग सोचते हैं, पता है। अच्छा, और वहाँ सेटल्ड हैं।
ये वो सारे लोग हैं कि जो अगर गवर्नमेंट खड़ी हो जाए और इन सारे लोगों से राब्ता करे तो ये पाकिस्तान जो है कर्ज़ लेने वाला नहीं, देने वाला मुल्क बन जाए।
सुभान अल्लाह।
तो ये तो वो वो लोग हैं जो पूरी दुनिया में बैठे हैं, पाकिस्तानी हैं, मुसलमान हैं, और जो मुसलमान नहीं भी हैं वो भी पाकिस्तानी जो लोग हैं वो, यानी मैं ऐसे लोगों को जानता हूँ जो मुसलमान नहीं हैं लेकिन ऑस्ट्रेलिया में बैठ के, यूके में बैठ के पैसे भिजवाते हैं हमें, इसलिए कि उनको नज़र आता है कि पाकिस्तान में ये काम हो रहा है, पाकिस्तान में ये काम हो रहा है।
हाँ, क्रेडिबिलिटी, क्रेडिबिलिटी, क्रेडिबिलिटी।
तो अगर ये काम गवर्नमेंट करे तो बहुत सारे मसाइल हल हो सकते हैं। ये काम ये काम हम करते हैं
आप लोग गवर्नमेंट से, आप लोग गवर्नमेंट से एजाज भाई, एज जब आपने सारी ऑर्गेनाइजेशन एनजीओ को इकट्ठा किया, आप लोग गवर्नमेंट से कुछ चार्टर प्रेजेंट करते हैं कि this is, ये हमारा ये मैनिफेस्ट है, आप आए खुदा के वास्ते, क्योंकि कोई ना कोई तो अहले दिल बैठा होगा, कोई ना कोई तो रिसेप्टिव इंसान बैठा होगा।
जी बहुत सारे मौक़ों पर। देखिए ये फिर असल में रेगुलर काम है बुनियादी तौर पे करने का, लेकिन जो गवर्नमेंट होती है वो इश्यूज़ पे और इवेंट्स पे तो जमा हो जाती है।
करेक्ट,
और नहीं अर्थक्वेक के मौके पे जनरल नदीम साहब जो बड़े बहुत अच्छे उनका किरदार रहा सारे काम में, तो उनके साथ हमारा सारा रहा और सारा सिलसिला, यानी जो निचली सतह पर भी जो राब्ते थे वो अच्छा सपोर्ट हो जाती है।
जी हाँ, डिज़ास्टर मैनेजमेंट के ऊपर।
लेकिन होता यह है कि ये बड़े लेवल पर करने के काम हैं जो कि यानी हमें इस एक आम आदमी को ये अवेयरनेस हो कि ये काम कौन कर रहा है और इनके साथ कौन कौन इसको सपोर्ट कर रहा है इसको बेसिकली।
ओके, अच्छा, ओके। डॉक्टर साहब, आपने सात एरियाज आइडेंटिफाई किए, अब ये सारे बड़े सेंसिटिव एरियाज, एजुकेशन का भी, हेल्थ का भी, ऑर्फनेज का भी, डिज़ास्टर रिहैब का भी, क्लीनिंग क्लीन ड्रिंकिंग वाटर का भी, प्रिजनर्स का भी, एनवायरनमेंट।
जी।
पाकिस्तान का अगर हम इन सात आठ जो सबसे बड़े एरियाज में जो सोशल रिफॉर्म की ज़रूरत है, कोई अगर एक एरिया आपको खिदमत के तौर पे चूज़ करना पड़े और आपके हम अपनी सारी रिसोर्सेज पहले इस एरिया को सही कर दें तो मुल्क को कोई डायरेक्शन मिल सकती है, वो कौन सा ऐसा एरिया इनमें से?
मैं समझता हूँ हेल्थ ऐसा एरिया कि जो सबसे हेल्थ और एजुकेशन, ये दो ऐसे एरिया जो बहुत ज़्यादा प्राइम इंपॉर्टेंस हैं।
ओके,
बाकी भी हैं लेकिन ये ज़्यादा मेरे नज़दीक, क्योंकि अगर हम लोगों को प्रॉपर एजुकेशन और हेल्थ फराहम कर दें तो ज़ाहिर है उनकी एफिशिएंसी भी बढ़ेगी और काम करने के उनके मौक़े भी बढ़ेंगे, वो बेहतर तरीके से पाकिस्तान मुल्क की खिदमत भी कर सकते हैं और अपने आप को भी सपोर्ट कर सकते हैं और एक अच्छा मुआशरा बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प।
मुझे ये बताएं कि हमारी हुकूमत की प्रायोरिटीज़ में या बजट जब अनाउंस होता है तो हेल्थ और एजुकेशन जो आपने backbone of society, a modern developed society जो आपने एरिया आइडेंटिफाई किया, क्या वो हमारी सत्तर साल की तकरीबन जो प्रेफरेंस में हमेशा हाईलाइटेड क्यों नहीं रहा?
हाँ
मेरा ये सवाल का, क्योंकि आप लोग हैं ग्रास रूट के लीडर, मतलब आप जो रिफॉर्म जमात इस्लामी जो है वो भी ग्रास रूट की एक, एक तंजीम है जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास को रिप्रेजेंट करते हैं, तो वो इसलिए उनकी प्रायोरिटीज़ पे नहीं रहा कि जो लोग पार्लियामेंट में बैठते हैं उनको ज़रूरत ही नहीं रही कभी किसी चीज़ की।
जी बिल्कुल सही है,
तालीम उनकी प्रायोरिटी पे नहीं थी क्योंकि वो अगर अपने मज़ारे को अनएजुकेटेड रखेंगे तो चलाएंगे, और अगर वो हेल्थ के ऊपर फोकस करेंगे उनको तो हेल्थ के लिए कभी प्रॉब्लम ही नहीं रहा।
प्रायोरिटी नहीं है, सही है, हाँ। हाँ बिल्कुल सही।
तो ये ये गैप इस वजह से तो नहीं है या कोई दुनिया की कोई कुव्वत ऐसी है जो चाहती है कि पाकिस्तान में एरिया डेवलप ना?
ये भी एक वजह है, मैं समझता हूँ ये हमारी अपनी ही कोताही है और जो हमारी लीडरशिप की कोताही है कि वो ए, उनको ये मसाइल दरपेश नहीं है और वो इन मसाइल को हल करने में सीरियस भी नहीं है, क्योंकि वो इस किस्म की सोसाइटी जो कि एक अच्छे मुल्क को चलाने के लिए दरकार है वो नहीं चाहते हैं कि इस किस्म की सोसाइटी डेवलप हो, क्योंकि अगर वो डेवलप हो जाएगी जैसे आपने कहा तो फिर उनकी ज़ाहिर है वैल्यू कम हो जाएगी और चौधराहट कम हो जाएगी।
अच्छा। ओके। चौधराहट कम हो जाएगी। हाँ।
तो इसलिए अपनी चौधराहट और अपनी लीडरशिप और अपने बड़े बड़े ज़िम्मेदार जो हैं और बड़े बड़े होल्डिंग्स जो हैं और उसको वो कम नहीं करना चाहते।
ओके।
तो इस लिहाज से, लेकिन बहरहाल ये आवाम का भी एक है, आवाम की तरफ से जितना प्रेशर होना चाहिए इन चीज़ों पे वो भी नहीं होता, क्योंकि अगर आवाम उठ खड़े हों कि भाई ये चीज़ें हैं हमारी एजुकेशन है उसमें लेस देन टू परसेंट हम खर्च कर रहे हैं, तो ये तो कोई बात ही नहीं है, इससे क्या हमें हासिल हो रहा है।
करेक्ट। तो एक एनजीओ हमें ऐसी बनानी चाहिए जो बेसिकली अवाम को उनके राइट्स के बारे में बताए, है ना।
बिल्कुल।
एजाज भाई आप लेट आए हैं इसलिए आपकी सज़ा ये है कि अब हमारा टाइम ख़त्म हो रहा है। वो कैमरा आपके सामने, मैं चाहता हूँ अलखिदमत ट्रस्ट की तरफ से लोगों से कोई अपील करना चाहे, डोनेशंस के लिए उनको बताना चाहें, आपको कैसे अप्रोच करना है वो बता दीजिए प्लीज़, ताकि लोग आपसे राब्ता कर सकें।
अलखिदमत फाउंडेशन फौरी तौर पे तो आप सारे लोगों के सामने, पाकिस्तान की पूरी आवाम के सामने इन दस हज़ार बच्चों को जिनको हमने सेलेक्ट किया है।